तो दोस्तों, अमेरिका के द्वारा अगर किसी एक देश को सबसे बड़े सिक्योरिटी थ्रेट के रूप में देखा जा रहा है तो वो है चाइना। फ़िलहाल अमेरिका चाइना को हर सेक्टर में टैकल कर रहा है, चाहे वो इकोनॉमिकल सेक्टर हो या फिर डिप्लोमेटिक या फिर कहते हो मिलिट्री सेक्टर, सभी सेक्टर में चाइना की तरफ़ से अमेरिका को इस तरीके से चैलेंज किया जा रहा है कि अमेरिका फ़िलहाल चाइना को अपने सबसे बड़े खतरे के रूप में भी देख रहा है। दोस्तों, अब तक ये चाइना का खतरा अमेरिका के टेरिटरी के बाहर था, पर अब रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि चाइना के खतरा अब अमेरिका के टेरिटरी के अंदर भी फैलता जा रहा है और अब अमेरिका के महत्वपूर्ण और बड़े बेस के नज़दीक चाइना अपना पकड़ मज़बूत बना रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि कैसे अमेरिका के धरती में ही चाइना अब अमेरिका के लिए एक बड़ा चैलेंज बन गया और कैसे चाइना अब अमेरिका के धरती के ऊपर ही अमेरिका के नाक में दम करके रखा है। दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि चाइना के एक कंपनी के द्वारा North Dakota के US Air Force Base के नज़दीक एक farmland को खरीदा गया है। और आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि यूएस बेस North Dakota असल में एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे अमेरिका के sensitive ड्रोन्स भी रहता है और ड्रोन को लेके अमेरिका यहाँ पे काम भी करता है। और दोस्तों, ये जो ज़मीन खरीदने का घटना है अब अमेरिका और चाइना के बीच में बड़ा टेंशन का कारण बन सकता है, खास करके चाइना के उन हरकतों के लिए जो चाइना अपने कंपनियों के द्वारा दूसरे देशों के टेक्नोलॉजियों को चोरी करने के लिए अंजाम देता है। दोस्तों, चाइना अन्य देशों के अंदर अपने कंपनियों के थ्रू espionage मतलब गुप्तचरी का काम को अंजाम देता है और यहाँ से कई सारे टेक्नोलॉजीज को चोरी करके अपने हथियारों के डेवलपमेंट भी करता है। CNBC के रिपोर्ट के मुताबिक चाइना के ये कंपनी असल में Fufeng Group है, जो कि चाइना के Shandong प्रोविंस का एक कंपनी है। बेसिकली ये जो कंपनी है, ये फ्लेवर एनहांसर और शुगर सब्स्टिट्यूट्स के ऊपर काम करता है। CNBC के रिपोर्ट में बताया गया है कि इस कंपनी के द्वारा फ़िलहाल North Dakota के Grand Forks में करीबन 300 एकड़ के farmland को खरीदा गया है। और दोस्तों, जहाँ पे यह ज़मीन खरीदा गया है, बताया जा रहा है कि वो क्षेत्र अमेरिका के Grand Fork air force base से केवल मात्र 20 मिनट के ड्राइव डिस्टेंस में है। और ये Grand Fork air force base असल में अमेरिका के एक ऐसा महत्वपूर्ण और सेंसिटिव बेस है जहाँ पे कई सारे sensitive military technology और military drone को लेके काम किया जाता है। रिपोर्ट में यही बताया गया है कि जो 300 एकड़ के farmland है, ये असल में तीन नॉर्थ डेकोटन निवासियों के द्वारा चाइनीज़ कंपनी को बेचा गया है और चाइना करीबन 2.6 मिलियन डॉलर के लागत से ये संपूर्ण ज़मीन को खरीदा है। हालाँकि दोस्तों, जमीनों को बेचने को लेके प्रतिक्रिया भी शुरू हो गया है और तीन विक्रेताओं में एक विक्रेता Gary Bridgeford के तरफ़ से हाल ही में बताया गया है कि उनके द्वारा ज़मीन बेचने के बाद एक प्रतिक्रिया का चेन शुरू हो गया है और उनके ज़मीन बेचने के कारण कुछ निवासियों के द्वारा भारी प्रतिक्रिया भी दिया गया है। उनका ये भी कहना है कि उनके द्वारा चाइनीज़ कंपनी को ज़मीन बेचने के बाद उन्हें धमकी भी दिया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, चाइना को ज़मीन बेचने को लेकर जिन लोगों के द्वारा प्रतिक्रिया दिया जा रहा है, उनमें से एक लोकल बिजनेसमैन का ये कहना है कि यहाँ पे चाइनीज़ कंपनी आने का मतलब उनके लिए भविष्य में मुश्किल पैदा होगा और वो अपने भविष्य इवन उनके ग्रैंड चाइल्डों को लेके भी काफ़ी अधिक चिंतित है।
दोस्तों, अमेरिका के लोगों के मन में चाइना को लेके अलग ही सोच विचार है। बेसिकली अमेरिका के लोग चाइनीजों को उनके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी चोरी करने वाले के रूप में ही देखते हैं और चाइना के कंपनियों को एक बड़े थ्रेट के रूप में भी अमेरिका में देखा जाता है। दोस्तों, चाइनीज़ कंपनी बेसिकली अपने काम के आड़ में कई तरीके के टेक्नोलॉजियों को चोरी करने के काम को भी अंजाम देता है और चाइनीज़ कंपनी पूरा दुनिया में espionage के लिए भी काफ़ी अधिक बदनाम है और चाइना अपने ऐसे कंपनियों के सहारे अन्य देशों के अंदर गुप्तचरी का काम को भी अंजाम देता है। हालाँकि दोस्तों, शहर के मेयर का कहना है कि यहाँ पे करीबन 700 मिलियन डॉलर के लागत से एक प्लांट लगाया जाएगा जो कम से कम 200 डायरेक्ट जॉब जनरेट करेगा और इसके अलावा लॉजिस्टिक, ट्रकिंग और अन्य सपोर्ट सर्विस को लेके भी यहाँ पे सर्विसेज़ जनरेट होगा। और उनका ये भी कहना है कि ये छोटे शहर के लिए एक बड़ा उपलब्धि होगा। पर दोस्तों, ये उपलब्धि छोटे शहर के लिए बड़ा तो हो सकता है, लेकिन अमेरिका के लिए भविष्य में एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट भी बन सकता है। हालाँकि दोस्तों, अब तक अमेरिका के एयरफोर्स के अधिकारी या फिर कहे तो North Dakota बेस के अधिकारी की तरफ़ से चाइना के इस प्रोजेक्ट को लेकर कोई ऑफिशियल बयान नहीं दिया गया है। पर दोस्तों, अप्रैल महीने में अमेरिकी एयरफोर्स के वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ़ से एक मेमो जारी किया गया था, जहां पे Fufeng Group के Grand Forks में बनाए जाने वाले इस फैसिलिटी को लेकर कंसर्न जताया गया था और इसे एक तरीके से नेशनल सिक्योरिटी के लिए रिस्क भी बताया गया था। इवन दोस्तों, एक मेजर रैंक के वरिष्ठ अधिकारी की तरफ़ से तो ये भी बताया गया कि चाइना के ये जो प्रोजेक्ट है, ये धीरे धीरे करके espionage के ऑपरेशन को ही अंजाम देने के लिए इस्तेमाल होगा और चाइना बाद में इस प्रोजेक्ट को एक्सटेंड करते हुए कमर्शियल और इकोनॉमिकल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को भी इंक्रोच करेगा और डिपार्टमेंट ऑफ़ डिफेंस के इंस्टॉलेशन के नज़दीक तक भी पहुँच सकता है। दोस्तों, इस क्षेत्र में अमेरिका के द्वारा महत्वपूर्ण और काफ़ी सेंसिटिव और सीक्रेट ड्रोनों को लेकर काम किया जाता है और ऐसे ड्रोनों को ऑपरेट करने के लिए अमेरिका के द्वारा कम्युनिकेशन सिग्नल्स और अन्य सेंसिटिव कम्युनिकेशन इक्विपमेंटों का भी इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों, ऐसे फैसिलिटीज़ के द्वारा आसानी से चाइना इस तरीके के कम्युनिकेशन सिग्नल्स को ट्रैक या फिर कहे तो इवन इस तरीके के कम्युनिकेशन सिग्नल से महत्वपूर्ण डेटा को भी हासिल कर सकता है। हालाँकि दोस्तों, अगर चाइना के तरफ़ से इस तरीके के कार्य को करने में सफलता हासिल होता है तो अधिकारियों का ये भी दावा है कि इससे भविष्य में चाइना के टेरिटरी के ऊपर से अमेरिका किसी भी तरीके के सैटेलाइट कम्युनिकेशन या फिर कहे तो ड्रोन के सिग्नल्स को हासिल करने में भी मुश्किल में पड़ सकता है। बेसिकली दोस्तों, चाइना यहाँ पे रह के यह जाँच सकेगा कि अमेरिका अपने ड्रोनों को कंट्रोल करने के लिए किस तरीके के कम्युनिकेशन और सिग्नल्स का इस्तेमाल करता है और इसका फ़ायदा चाइना अपने टेरिटरी के ऊपर अमेरिका के सिग्नल्स को जैम करने के लिए कर सकता है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि अमेरिका का डर वाजिब है क्योंकि चाइना ऑलरेडी कई बार ऐसे काम कर चुका है जो अमेरिका के लिए तो खतरनाक था ही, साथ में अमेरिका के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के भी उल्लंघन था। अमेरिका के द्वारा चाइना के ऊपर एफ़ थर्टी फाइव और एफ़ ट्वेंटी टू एयरक्राफ्टों के जानकारी चुराने का भी इल्ज़ाम लगाया गया। हालाँकि अमेरिका का ये भी कहना है कि चाइना एफ़ थर्टी फाइव और एफ़ ट्वेंटी टू के टेक्नोलॉजी को चोरी करके ही अपने जे ट्वेंटी स्टेल्थ एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट किया है। दोस्तों, चाइना के अगर इतिहास को देखा जाए तो चाइना के द्वारा डेवलप किया हुआ लगभग सभी हथियार किसी न किसी देश से चोरी करके निर्माण किया गया है, चाहे वो चाइना के जे फिफ्टीन, जे इलेवन और जे सिक्सटीन सीरीज के एयरक्राफ्ट हो, जो बेसिकली रशियन सुखोई 27, सुखोई 30 और सुखोई 33 एयरक्राफ्टों की कॉपी है, तो वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो चाइना के बेड़े के टैंक से शुरू करके सबमरीन, डिस्ट्रॉयर से शुरू करके असॉल्ट राइफल तक अन्य देशों के कॉपी है। चाइना के जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये आई आई लावी मतलब इजरायली प्रोजेक्ट का कॉपी है। और चाइना जिन ड्रोनों को अन्य देशों में बेच रहा है वो भी एक तरीके से अगर देखा जाए तो अमेरिका के टेक्नोलॉजी को चोरी करके ही निर्माण किया गया है। चाइना के बेड़े के वाई ट्वेंटी एयरक्राफ्टों को भी अमेरिका के सी सेवेंटीन ग्लोब मास्टर और रशिया के इल्यूजन सेवेंटी सिक्स एयरक्राफ्टों के टेक्नोलॉजी को चोरी करके बनाए जाने का इंजाम लगता है। हालांकि दोस्तों खाली इतना नहीं बल्कि चाइना सेंसर से लेके कम्युनिकेशन इक्विपमेंट और सैटेलाइट से लेके जैमिंग इक्विपमेंट सभी कुछ को किसी न किसी देश से चोरी करके निर्माण किया है। दोस्तों अमेरिका के इस बेस के नजदीक अगर चाइना के फैसिलिटी बनता है और वहां से एस्पियोनाज को अंजाम दिया जाता है तो खाली ये अमेरिका के इन ड्रोनों के सिक्योरिटी को ही कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा, बल्कि इससे चाइना अमेरिका के ड्रोन के टेक्नोलॉजी को चोरी करके अपने लिए भी महत्वपूर्ण ड्रोन निर्माण कर सकता है। दोस्तों फिलहाल अगर देखा जाए तो ड्रोन के टेक्नोलॉजी में दुनिया में सबसे आगे अमेरिका और इसराइल है। फिलहाल इन दोनों देशों की तरफ से ही दुनिया में सबसे घातक और सबसे एडवांस ड्रोनों का निर्माण किया जाता है। चाइना की तरफ से विंग लॉन्ग सीरीज के ड्रोन को निर्माण करके एक्सपोर्ट किया गया है और दावा तो किया जाता है कि ये ड्रोन अमेरिका के प्रेडिटेटर ड्रोन के बराबर का है, लेकिन हाल ही में जिन देशों को चाइना ने ये ड्रोन दावा किया है वो सभी देश इन ड्रोनों को लेकर पछता रहा है। आइदर ये ड्रोन क्रैश हो जा रहा है या फिर टेक्नोलॉजिकली इतना कमजोर है कि एक दो बार उड़ान भरने के बाद फिर से उड़ान भर नहीं पा रहा है। ऐसे में चाइना चाहेगा कि कैसे भी करके उसके ड्रोन के टेक्नोलॉजी को सुधारा जाए ताकि एक हाईटेक ड्रोन चाइना अपने लिए भी बना सके और एक्सपोर्ट मार्केट में भी जो अमेरिका और इसराइल का दबदबा है उसे काउंटर करते हुए अपने दबदबे को मजबूत कर सके। और फिलहाल दोस्तों मेरा मानना यह है कि चाइना इस तरीके के फैसिलिटी को अमेरिका के ड्रोन फैसिलिटी के नजदीक इसलिए बना रहा है ताकि ड्रोन रिलेटेड टेक्नोलॉजी चाइना चोरी करके अपने ड्रोनों को सुधारने के साथ साथ एडवांस तरीन और ताकतवर ड्रोनों का निर्माण कर सके। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।